अभी कुछ दिनों पहले नागौर जिले के kharnal गांव में तेजाजी महाराज की जन्मस्थली पर जो धार्मिक मेले का आयोजन किया गया, उस मेले के अवसर पर जो मंच पर काफ़ी अव्यवस्था हुई और माइक को लेकर खींचातानी भी हुई, बाद में पत्थरबाजी की कुछ छिटपुट घटनाएं हुई। तो उसमें अलग अलग पक्षों द्वारा जो आरोप प्रत्यारोप लगाए गए भाई कि इस मेले का जो है प्रोग्राम का वो राजनीतिकरण किया गया। तो एक आरोप ये लगा कि जो जाटों का राजनीतिक दल है आरएलपी के, भाई वहाँ आरएलपी के झंडे लाए गए और वहाँ झंडों को लहराया गया और वो उन्होंने अव्यवस्था फैलाई। और दूसरी तरफ आरएलपी द्वारा ये आरोप लगाया गया कि भाई कि जो बीजेपी है, भारतीय जनता पार्टी है, तो उसके जो जाट नेता है उन्होंने इस मेले का राजनीतिकरण किया और जबरदस्ती जो तेजाजी के भोपाजी है, पुजारी है, उनको जो राजनीतिक पार्टी का है वो बीजेपी का गमछा उनके गले में डाला और इस प्रकार से राजनीतिकरण किया गया। और तीसरे पक्ष का ये भी कहना है कि भाई जो तेजाजी महाराज जाटों के कुल देवता भी है और साथ में छत्तीस कौम के भी आराध्य देव है, तो जाटों के अलावा भी जो दूसरी जातियां वहां पे दर्शन करने के लिए आती है, तो इस प्रकार से जो मेले का राजनीतिकरण किया जा रहा है वो ठीक नहीं है। और लोक देवताओं को किसी भी जाति का ये पेटेंट नहीं घोषित करना चाहिए, वो एक सांझी विरासत है। तो ये कहीं न कहीं ठीक भी है कि भाई लोक देवता तो सभी के भी होती है, तेजाजी महाराज जाटों के साथ में अन्य जातियों छत्तीसी कौम के आराध्य देव है। और साथ में सोशल मीडिया पर यह भी बहस पिछले लगभग छह वर्षों से चल रही है Dainik Bhaskar की उस खबर के पश्चात में कि भाई जो तेजाजी महाराज वो खिंची चौहान राजपूतों के वंशज है। तो सोशल मीडिया पे भी ये काफी रस्साकशी चल रही है कि भाई तेजाजी राजपूत थे या जाट थे। तो इस मुद्दे पर विश्लेषण करते हैं। हालांकि जैसा कि मैंने पहले कहा कि भाई जो जो भी लोक देवता है, चाहे किसी भी जाति में उनका जन्म हुआ है, तो वो सभी छत्तीसी कौम की विरासत है, जो उनको पूज्य आराध्य मानकर उनकी पूजा करे तो वो सभी जातियों के लिए उतना ही महत्व रखते हैं, भले ही उनका जन्म किसी भी जाति या वर्ग में हुआ हो। जब मैं इस विषय पे रिसर्च कर रहा था तो मेरे सामने मुख्य रूप से है वो तीन सोर्सेज आए तेजाजी महाराज को लेकर, तो वो मैं आपके सामने रख रहा हूँ। तो हालांकि इसके अलावा भी और सोर्सेज भी हो सकते हैं, हो सकता है अभी मेरे ध्यान में नहीं हो, जैसे भी आएंगे तो मैं आगे भी आपको इसमें बताता रहूंगा। तो पहला सोर्सेज आया है वो लोक कथाओं में, लोक गाथाओं में, किंवदंतियों में या लोक साहित्य में है, जो कि लगभग हम सभी जानते हैं। और इतिहास में जो दूसरा उल्लेख तेजाजी के बारे में आता है वो ठाकुर देशराज जगीना, जो कि स्वयं जाट जाति में उनका जन्म हुआ था, उन्होंने भी तेजाजी महाराज के बारे में लिखा है। तो उस पुस्तक में भी उन्होंने किया किस प्रकार से उल्लेख किया वो भी मैं आपको बताऊंगा। और तीसरा एक सोर्स मेरे सामने आया जो Dainik Bhaskar की वो न्यूज है, वो खबर है, उसके बाद में जो सारा विवाद उत्पन्न हुआ। तो सबसे पहले जो लोक साहित्य में, लोक कथाओं में, लोक गीतों में या किंवदंतियों में, लोक वार्ताओं में जो आता है कि भी तेजाजी महाराज का जन्म है वो नागौर, आज के नागौर जिले के खरनाल गांव में हुआ था और जो जाट परिवार में, जो उनके धौलिया गोत्र के जा, जाट परिवार में हुआ था। और उनके पिताजी का नाम ताड़जी और माँ का नाम राम कुंवरी था। और उनके जीवन की जो घटनाएं हैं वो मैं डिटेल में नहीं जाकर आपको मोटे मोटे तौर पे मैं वो आपको बता रहा हूँ कि भाई उनका बचपन में ही जो उनके माता पिता पुष्कर की धार्मिक यात्रा की थी तो पुष्कर में उनका बाल विवाह हो गया था जब वो नौ महीने के थे। और उनकी पत्नी का नाम था पेमल, जो कि अजमेर जिले में पनेर गांव है वहां की उनकी पत्नी थी। और आगे की घटनाओं में ये बताते कि भाई तेजाजी जब बड़े हुए तो उसके बाद में जब वो अपने खेत में बारिश होने के पश्चात में जब खेत में हल चलाने के लिए गए, खेत बोने के लिए, और काफ़ी समय दोपहर का समय हो गया और उनकी जो भौजाई थी, उनकी भाभी थी, वो काफ़ी देर बाद में जो है भाता लेके पहुंची, यानी भोजन लेके पहुंची। तो इस पर तेजाजी वो काफ़ी नाराज हो गए थे, बोले कि भाई अपने भाभी से शिकायत की कि भाई काफ़ी लेट मतलब देरी से पहुंचने का कारण। तो उनकी भौजाई ने भी व्यंग्य में उनको कह दिया कि भाई आपको अगर गर्म खाना ही खाना है तो अपनी पत्नी का हाथ का खाइए, अपनी पत्नी जो आपके ससुराल में है, पीर में है, उसको लेकर आए। और उसके बाद में तेजाजी है जो अपनी घोड़ी लीलन को लेके अपने ससुराल पनेर गए और वहां पे वो उनके जो सासू के साथ में भी उनका जो है वाद विवाद हुआ। और उसके बाद में जो लाछा गुजरी की जो गाय है वो जो मीणा डाकुओं के द्वारा चुरा ली गई और उन गायों को बचाने के लिए वो डाकुओं से लड़े और घायल भी हो गए। और जब वो गायों को बचाने के लिए जा रहे थे तो रास्ते में उनको एक जो नाग नागिन का जोड़ा दिखा जो कि आग में जल रहे थे। तो उन्होंने जो नागिन तो जल गई थी और नाग को अपने जो भाले से उसको बचा लिया कि तो इंसान का फर्ज बनता है कि भाई कि उस जीव को बचाया जाए। तो इस प्रकार से जब नाग देवता क्रोधित हो गए कि मोक्ष मिलने वाला था और मैं अपनी नागिन के साथ में जो है साथ में जाने वाला था, तो आपने मुझे बचा लिया, इसलिए मैं आपको डसूंगा। तो उस समय तेजाजी महाराज वादा करते हैं कि अभी मैं जो है गायों को बचाने जा रहा हूँ, बाद में मेरे को है डस लेना। तो इस प्रकार से नाग के द्वारा बाद में डसने से तेजाजी महाराज की मृत्यु हो जाती है और उनके पीछे जो उनकी पत्नी थे पेमल, वो भी सती हुए। और बाद में ये खबर है जो लीलन घोड़ी के माध्यम से जो उनके गांव खरनाल पहुंची तो उनके पीछे है उनकी बहन राजल का भी सती होने का उल्लेख है और एक उनकी दूसरी बहन बूंगरी का भी सती होने का उल्लेख है। तो इस प्रकार से जो तेजाजी महाराज के जीवन चरित्र का जो मोटे तौर पे जो वर्णन है वो लगभग यही लोक गाथाओं में यही आता है। और तेजाजी महाराज के जीवन चरित्र को लेकर जो दूसरा वर्णन जो मेरे सामने आया है वो जाट इतिहास में जो ठाकुर देशराज जगीना उन्होंने 1934 में लिखी है, उस पुस्तक में भी जो तेजाजी महाराज के जो जीवन चरित्र का वर्णन आता है, तो वो मैं एज इट इज उनकी पुस्तक से ही आपको मैं सुना देता हूँ ताकि आपको भी समझने में आसानी रहे। अच्छा, उससे पहले जान लेते हैं कि भाई जो ठाकुर देशराज जगीना थे जो इस पुस्तक के लेखक है वो कौन थे। तो ठाकुर देशराज जगीना का जन्म है वो तत्कालीन उस समय की भरतपुर रियासत में अठारह सौ पंचानवे में हुआ था। एक जाट परिवार में उनका जन्म हुआ था। तो उस समय जो भारत है अंग्रेजी शासन के अंतर्गत था, तो बाद में वो स्वतंत्रता सेनानी भी थे और कई जगह वो उन्होंने किसान आंदोलनों में और जो प्रजामंडल के जो तत्कालीन जागीरदारों के खिलाफ जो आंदोलन हुए किसानों के द्वारा, उनमें भी उन्होंने काफी राजनीति में भाग लिया। और उसके बाद में वो तत्कालीन जो भरतपुर रियासत के है वो वित्त मंत्री के रूप में भी अपनी सेवाएं दी। तो राजनीति में वो काफी एक्टिव रहे और बाद में उन्होंने जो जाटों के इतिहास पर भी काफी पुस्तकें लिखी, उन्हीं में से एक पुस्तक है जाट इतिहास। हालांकि इस पुस्तक में जो इतिहास में वो राव भाटों के जो इतिहास को है वो सिरे से खारिज भी करते हैं और कई जगह पर वो history ऑफ द जाट्स लेखक जो कालिका रंजन कानूनगो है जो उस पुस्तक का भी रेफरेंस देते हैं, जो अपनी सुविधा अनुसार कई जगह तो वो रेफरेंस देते हैं और कई जगह उनकी बातों को वो खारिज भी कर रहे हैं। एनीवे, जो तेजाजी महाराज के ऊपर उन्होंने जो इस पुस्तक में क्या लिखा है वो मैं आपको पढ़कर सुना रहा हूं। वो इसमें जो धौलिया जो है जाट वंश के बारे में लिखते हैं। इस वंश के जाट राजस्थान के विभिन्न भागों में पाए जाते हैं। किशनगढ़ और मारवाड़ की भूमि पर राठौड़ों से बहुत पहले ये लोग राज करते थे। महापुरुष तेजाजी की जो आज राजस्थान में देवता मानकर हनुमान जी और भैरव जी की भांति पूजे जाते हैं, उसी प्रसिद्ध राजवंश में पैदा हुए थे। तारीख अजमेर में तेजाजी के संबंध में लिखा हुआ है कि जाटों के तेजाजी कुल देवता है। उनका जन्म मौजा खिड़नाल परगना नागौर में हुआ था। खिड़नाल यानी kharnal गांव। वह धौलिया गोत्र के जाट थे और मौजा पनेर इलाका रूपनगर में उनकी शादी हुई थी। कुछ लोग तेजाजी की जन्मभूमि रूपनगर को बताते हैं और उनकी जन्मभूमि खिड़नाल थी या रूपनगर। इस प्रश्न का हल सहज हो सकता था यदि लेखक महानुभाव तेजाजी के समय की राजस्थान की राजनीतिक स्थिति से परिचित होते। तेजाजी का जन्म संवत 1040 के आसपास हुआ था। तो यहाँ पे जो ठाकुर देशराज जगीना वो तेजाजी का जन्म 1040 के आसपास मानते हैं और बाकी जो लोक गाथाओं वगैरह में है वो 1030 के आसपास में आता है, जो संवत विक्रम संवत के अनुसार। तो विक्रम संवत को अगर आप अंग्रेजी जो सन में अगर कन्वर्ट करें तो इनके बीच में जो है 57 ईयर का सत्तावन साल का डिफरेंस है, यानी कि विक्रम संवत आगे है और जो अंग्रेजी संवत है वो पीछे है। तो आप खुद कैलकुलेट कर सकते हैं। आगे ये लिखते हैं कि क्योंकि तारीख अजमेर में उनकी मृत्यु का समय मार्गशीर्ष शुद्धि दसवीं सम्मत एक हजार बहत्तर विक्रमी बताया है। वे तरुण अवस्था में स्वर्गवासी हुए थे, इसलिए हमसे उनका जन्म समय सम्मत एक हजार चालीस के आसपास माना है। उस समय भारतवर्ष छोटे छोटे राज्यों में बटा हुआ था। भारत में वल्लभी और भटिंडा लाहौर के दो राज्य अवश्य बड़े थे। राजस्थान में उस समय सर्वांश में तो नहीं, अधिकांश में गणराज्य पंचायती शासन थे।
नागौर से नाग विताड़ित कर दिए गए थे। गुजर लोग भीनमाल से खारिज हो चुके थे। जातियों में परस्पर संघर्ष भी चल रहा था। तेजाजी के पिताजी स्वयं एक प्रजातंत्र के सरदार थे। उनका नाम ताहरजी था। अच्छा, तेजाजी के पिताजी का नाम उन्होंने ताहरजी बताया। कुछ लेखकों ने बक्सा राम जी लिखा है। हालांकि लोक गाथाओं में आता है जो बक्सा राम जी उनके दादाजी के नाम था, तेजा जो तेजाजी महाराज के दादाजी का नाम आता है। किंतु खिड़नाल के जाट जो तेजाजी के सगोत्री है वे तारजी बतला बतलाते हैं। तारजी के राज्य में खिड़नाल और रूपनगर प्रसिद्ध स्थान थे। उनका राज्य इतने क्षेत्रफल वाला था कि जिनके अंतर्गत रूपनगर और खिड़नाल दोनों आ जाते थे। और तेजाजी भक्ति प्रकृति के व्यक्ति थे, इसलिए वे घर और राज के प्रबंध में उदासीन रहकर साधु संतों की सेवा में लगे रहते थे। वे खिड़नाल और रूपनगर दोनों ही स्थानों पर जहां इच्छा होती रहते थे। तेजाजी कुल सात भाई थे। छह की संतान अब तक मौजा खिड़नाल में, जो कि पहले करनाल कहलाता था, रहती है। तेजाजी ने तप करने में पराकाष्ठा कर दी थी। उनका विवाह बाल्यावस्था में हो चुका था, किंतु तेजाजी को संतों की संगति में देखकर माँ बाप की यह हिम्मत न होती थी कि उनसे बहू को लाने के लिए कहा जाए। तेजाजी के गोत्रों के लोगों का उस समय नाग जाति के लोगों से झगड़ा चल रहा था, किंतु तेजाजी ऐसे झगड़ों से दूर ही रहते थे। उनके पिता ने आखिर तेजाजी को गौ सेवा पर नियुक्त किया। उस समय जनपदों के शासक पशु खूब रखते थे। उनके राज्य में अनेक तालाब थे, बावड़ी थी और साथ ही बाग बगीचे भी थे। वे एक तालाब के किनारे ईश्वर भक्ति कर रहे थे। उस समय एक गुजरी, जिसका नाम माना बताया जाता है, बड़ा चुभता हुआ मजाक तेजाजी से किया है। अच्छा, यहाँ पे जो ठाकुर देशराज जगीना है वो यहाँ पे जो तेजाजी को जो व्यंग्य किया गया था, लोक गाथाओं में तो उनकी भौजाई के द्वारा बताया गया है और यहाँ पे वो है माना गुजरी के द्वारा बताते हैं। और आगे वो लिखते हैं कि बड़ा चुभता हुआ मजाक तेजाजी से किया। उसका भाव यह है कि जिसकी स्त्री युवावस्था में तड़पे और उसका मर्द संत बना फिरे। तेजाजी को ये बात चाट गई, यानी कि चुभ गई। वे ससुराल जाने के लिए उसी समय प्रतिज्ञा कर बैठे। ससुराल जाने से पहले उन्हें बहन के यहाँ भी जाना पड़ा। उनकी बहन का नाम राजा था, यानी कि राजल, और बहनोई का नाम जौरा था। कुछ लेखकों ने लिखा है कि बहन के यहाँ से लौटकर तेजाजी ससुराल को पहुंचे। ससुराल वाले भी पूरे वैभवशाली थे, उनका राज्य भी भरा पूरा था। उनकी लड़की बोदल, जो कि तेजाजी को ब्याही गई थी। अच्छा, यहाँ पे वो जो तेजाजी की पत्नी का नाम है वो बोदल बताते थे और लोक गाथाओं में जो बोदल है वो तेजाजी की सासू का नाम था। उनकी लड़की बोदल जो कि तेजाजी को ब्याही गई थी के अलग बगीचे और बावड़ी थे। तेजाजी से उनके ससुराल वाले अप्रसन्न तो थे ही, क्योंकि जवान लड़कियों को घर में देखकर उन्हें रंज होता था, इसलिए उनका कोई अच्छा सत्कार नहीं हुआ। उनकी ससुराल का गांव पनेर राज्य जयपुर में बनास नदी के किनारे पर कहीं था। उस समय जयपुर के विभिन्न भागों पर मैणा जाति का राज्य था। मैणा लोग पड़ोसी राज्यों के प्रजाजन के पशुओं को चुरा ले जाते थे। पनेर में उसी दिन मैणाओं के आक्रमण करके एक गुजरी की गायों के समूह को चुरा लिया। तेजाजी के ससुर बदना जी बड़े प्रसिद्ध पुरुष थे। अच्छा, यहाँ पे वो उनके ससुर का नाम है वो बदना जी बताते हैं, जबकि लोक गाथाओं में रायमल जी आता है। वे उस समय कहीं बाहर गए हुए थे। तेजाजी जब मैणों की गायों को चुराने की कहानी सुनी तो वे अपनी लीला नाम की घोड़ी पर सवार होकर मीणों के पीछे पड़े। लीला यानी लीलन घोड़ी। मीणों की संख्या डेढ़ सौ तक बताई जाती है। संभव है कि तेजाजी के साथ भी दस बीस आदमी हो, किंतु कहा जाता है कि तेजाजी अकेले ही थे। यह बात उनका महत्व बढ़ाने के लिए कही गई है। तेजाजी इस युद्ध में सख्त घायल हुए, मीणे परास्त हुए। तेजाजी की कीर्ति चारों ओर फैल गई। ससुराल से लौटते समय तेजाजी पर महान संकट आया, अथवा यह कहना चाहिए कि तेजाजी का वह समय आ गया था जिसे अंतिम काल कहते हैं। बालू नाम के नाग ने उनका रास्ता घेर लिया। उसने शत्रुता निभाने के लिए सबसे अच्छा मौका समझा। कहा जाता है कि पहली बार भी आ, उसने तेजाजी को ललकारा था, किंतु उस समय तेजाजी ने उससे यह इच्छा प्रकट की थी कि मैं ससुराल जाना चाहता हूं, इसलिए अपनी स्त्री से मिलने के बाद मैं अवश्य इधर आऊंगा। घायल तेजाजी और उसकी वीर विदुषी स्त्री बोदल ने नाग और उसके साथियों का मुकाबला किया। तेजाजी और उनकी धर्मपत्नी मारे गए, किंतु बालू नाग भी उन्होंने धराशायी कर दिया। बालू नाग को भी उन्होंने धराशायी कर दिया। बालू ने तेजाजी की अचेत अवस्था में जीवा काटने का प्रयत्न किया था। उनकी घायल घोड़ी भागकर खड़नाल आ गई। उनकी रानी बोदल और उनके शव खड़नाल लाए गए। तेजाजी शत्रुओं से लड़ते हुए शहीद हो गए, इसलिए वे झुंझार तेजा कहा जाते। अच्छा, जो शत्रुओं से लड़ते हुए वीर गति को प्राप्त करते हैं तो उनको राजस्थान में झुंझार कहा जाता है और झुंझार लोक देवताओं की तरह पूजे जाते हैं। अभी भी हर गांव में आपको झुंझारों के थान या मंदिर मिल जाएंगे। नाग बालू के मारे जाने से अन्य नाग भी इस प्रांत को छोड़कर भागे। चारों ओर शांति हो गई। नाग बड़े कड़वे मिजाज के थे और सर्व लोगों को दुखदाई थे। नागों से तेजाजी के शहीद होने से लोगों का पीछा छूट गया। सफल चित्रकार ने तेजाजी का ऐसा चित्र तैयार कर दिया जिसे उनकी शहादत का पूरा इतिहास आ जाता है। वे पांचों हथियार बांधे हुए लीला घोड़ी को थामे खड़े हैं। नाग उनके गले में लिपटा हुआ है, शरीर खून से लथपथ है। पास में रानी बोदल खड़ी है। तेजाजी के सिर पर कलंगी भी है जो उनके राजपुत्र होने की सूचना देती है। ध्यान दीजिए, जो उनके राजपुत्र होने की सूचना देती है। राजा का पुत्र, राजपुत्र या राजपूत, खैर जो भी उन्होंने लिखा है। तेजाजी की पूजा पहले उनके राज्य, उनके बहनोई के राज्य व ससुराल वाले के राज्य में आरंभ हुई। पीछे से सर्वत्र राजस्थान में आरंभ हो गई। उनके नाम का असर और प्रयोग यहां तक हुआ कि सर्प कांटे का इलाज होने लगा। विश्वास और भावनाओं में राजस्थान में यहाँ तक परिपक्वता आ गई कि उनके नाम की उसी उनके नाम की डसी बांधने से सर्प के विष का असर नहीं होता, यानी उनके नाम का धागा या जो तांती कहते हैं वो बांधने से सर्प के विष का असर नहीं होता।
राजपूताना में अनेक स्थानों पर तेजाजी के मेले भरते, अनेक स्थानों पर उनके मंदिर हैं। भादो सुदी दसवीं को सहस्त्रों यात्री उनके मंदिरों पर पहुंचते हैं और चढ़ावा चढ़ाते हैं। राजा, रईस, गरीब, अमीर, ब्राह्मण, क्षत्रिय सभी तेजाजी के भगत है। अच्छा, यहाँ पे वो भी मानते हैं कि भाई सारी जो जातियां हैं छत्तीसी कौम है वो तेजाजी महाराज के भगत है। तेजाजी का सबसे बड़ा मेला पर्वतसर राज्य जोधपुर में होता है। वहां तालाब के किनारे उनकी संगमरमर की मूर्ति है। तेजाजी घोड़े पर सवार तलवार, ढाल, बल्लम आदि शस्त्रों से सुसज्जित है। दूसरी ओर उनकी सती रानी घोड़ी पर सवार बाएं हाथ में सर्प पकड़े हुए। मंदिर में एक शिला लेख है जिस पर संवत सत्रह सौ इकसठ भादवावदी छठ भृगवासरे महाराजा धीराज श्री जी एक सौ आठ श्री अभय सिंह जी तशिया प्रधानो भंडारी भंडारी जी श्री विजयराज जी श्री तेजा जी की प्रतिष्ठा अंकित किया हुआ है। अच्छा, ये जो परबतसर का जो तेजाजी महाराज का मंदिर है वो जोधपुर जब महाराजा अभय सिंह जी थे जोधपुर के महाराजा, उस समय उनके शासनकाल में उनके जो राज्य के द्वारा मंदिर बनवाया गया था। और जहां तक मुझे ज्ञात है कि महाराजा जो अभय सिंह जी के समय में नागौर में भी एक जो है तेजाजी महाराज का मंदिर है महाराजा अभय सिंह जी के द्वारा बनवाया गया था। भंडारी जी ने तेजाजी की मूर्ति सुरसुरे से जहाँ की तेजाजी शहीद हुए थे सुरसुरा गांव में जहाँ पे तेजाजी वीरगति को प्राप्त हुए थे, उन्हें पर्वतसर में लाकर स्थापित की। सुरसुरा गांव किशनगढ़ राज्य में है। भादो सुदी एकादशी को पर्वतसर में जोधपुर राज्य के बड़े बड़े अफसर जो कि मेले में तैनात होते। अच्छा, ये यहाँ पे वो है रियासतकालीन कैसे उस समय जो आ, मेले का फंक्शन आयोजित होता उसकी उसका वर्णन कर रहे हैं। और हाकिम साहब पर्वतसर शुभ मुहूर्त में तेजाजी का झंडा खड़ा करते हैं। झंडा पर्वतसर हुकूमत से मय लवाजमे के साथ लाया जाता है। बीस सवार, पच्चीस पैदल और बीस पुलिसमैन मय अफसरों के ठीक समय पर झंडे को सलामी देते। झंडा खड़ा करने की आज्ञा देने से पहले जाटों को संबोधित करते कहा जाता है कि जाटों आओ झंडा उठाओ, और झंडे को सभी लोग हाथ लगाते और झंडा खड़ा होने होते ही ग्यारह तोपों की सलामी होती है और झंडा प्रतिवर्ष नया बदला जाता है और चौबीस घंटे बाजे ढोल मेले के दिनों में बजते रहते हैं। उनकी जन्मभूमि kharnal में तेजाजी का मंदिर गांव के बीचों बीच है, वो बहुत पुराना है। उसका जीर्णोद्धार संवत सोलह सौ तैंतालीस में हुआ है। वहां एक शिलालेख में उन लोगों के नाम है जिन्होंने मंदिर की मरम्मत कराई थी। शिलालेख में एक दोहा है जो इस प्रकार से है, खिजमत हतो खिजमत अजमत दिन चार, चाहे जन्म बिगाड़ then चाहे जन्म सुधार। खिरनाल गांव के पूर्व में एक तालाब के किनारे तेजाजी की एक दूसरी बहन का मंदिर है, उसका नाम बागल था। वह सती हो गई थी। इस पर मेला भरता है। किशनगढ़, बूंदी, अजमेर आदि प्रदेशों में कई स्थानों पर और भी तेजाजी के मंदिर है। ये जाट जाति के प्राचीन गौरव की एक हल्की सी झांकी है। झुंझार तेजा महापुरुष थे। महापुरुषों में सभी का साझा होता है, सभी जातियों से महापुरुषों की पूजा होती है। तो ठाकुर देशराज जगीना ने जो अपनी पुस्तक है जाट इतिहास में जो तेजाजी महाराज का जीवन चरित्र है वो इस प्रकार से वर्णन किया है।
अब जो है अपन तीसरे सोर्स है जो दैनिक भास्कर की वो एक खबर है जो आज से छह वर्ष पहले प्रकाशित हुई थी, तो उस खबर का मैं लिंक आपको डिस्क्रिप्शन में दे भी दूंगा, आप चाहे तो पढ़ सकते हैं। तो उसमें उस खबर ने दैनिक भास्कर में लिखा है जो वंशावली का जो वाचन हुआ था खरनाल में तेजाजी की जन्मस्थली पर, और उस vanshavali vachan में जो दैनिक भास्कर की जो खबर में क्या लिखा गया वो मैं आपको एज इट इज सुना रहा हूँ। तो उसमें दैनिक भास्कर ने लिखा कि भाई दंत कथाओं में अब तक बताया जा रहा था कि भाई तेजाजी का जन्म जो है माघ सुदी चतुर्दशी को 1130 में हुआ था, संवत 1130 में जो विक्रम संवत है, जबकि ऐसा नहीं है। तेजाजी का जन्म विक्रम संवत 1243 के माघ सुदी चौदस को हुआ था। वहीं दंत कथाओं में तेजाजी की वीर गति का साल 1160 बताया गया है, जबकि सच ये है कि तेजाजी को बारह सौ बारानवे में वीर गति अजमेर के पनेर के पास सुरसुरा ग्राम में प्राप्त हुई थी। हालांकि तिथि भादवा की दशमी है। और आगे इसमें लिखते हैं भाई दैनिक भास्कर में कि दंत कथाओं में तेजाजी के चार से पांच भाई बताए गए हैं, जबकि वंशावली के अनुसार तेजाजी तेहड़ जी के एक ही पुत्र थे तथा तीन पुत्रियां कल्याणी, बूंगरी और राजल थी। तेजाजी के पिताजी तेहड़ जी, कहड़ जी, कल्याण जी, देवसी और दोसो जी चार भाई थे। तेजाजी के पिताजी के चार भाई थे, जिनमें देवसी की संतानों से आगे धौलिया गोत्र चला। धौलिया वंश की उत्पत्ति खरनाल से ही हुई थी। उसके बाद विक्रम संवत 1650 में कुछ लोग गांव छोड़कर दूसरी जगहों पर जाकर बसे, जिससे राज्य भर में धौलिया जाति फैल गई। और आगे लिखते कि भी वंशावली में जो सामना आया कि जब भारत में भारत पर आक्रांता मोहम्मद गौरी ने ग्यारहवीं शताब्दी में यहाँ के हिंदुओं को मुस्लिम धर्म अपनाने और अपनी बेटियों की शादी उनसे करने के लिए बाध्य करना शुरू किया, जिस पर राजाओं और ग्रामीण मुखियाओं ने अपना स्थान बदलकर अपने नाम से ही गोत्र रख लिया तथा दूर दूर गांव बसा कर रहने लगे। इस दौरान खींची क्षत्रिय वंश के धवला राम और बन्ना राम दो भाई थे। अच्छा, ध्यान दीजिए यहाँ पे जो है खींची क्षत्रिय वंश, जो खींची चौहान राजपूत है, उस वंश का जिक्र आया है, जिनमें धवला राम ने विक्रम संवत 1122 में खरनाल व बन्ना राम ने बदाना गांव की नींव रखी। धवला राम के वंशज धौलिया कहलाए और बन्ना राम के वंशज बाना कहलाए, और आज भी बाना और धौलिया आपस में भाई भाई का रिश्ता मानते हैं। तेजाजी महाराज की इस vanshavali vachan में जिसमें कई जानकारियां सामने आई जो आज तक न तो किसी ने जानी न सुनी। किशनगढ़ भाट परिवार के बजरंग लाल के पास तेजाजी महाराज की पूरी वंशावली है और वे खुद जयंती कार्यक्रम में खरनाल पहुंचे और तेजा भक्तों के बीच में वंशावली सुनाई। तो ये दैनिक भास्कर की जो खबर है, इस खबर के बाद में जो है सारा विवाद उत्पन्न हुआ कि भाई तेजाजी महाराज जो जाति से जाट थे उनका जन्म जाट जाति में हुआ या राजपूत जाति में, क्योंकि जो उनके वंशावली में जिक्र आता है वो खींची चौहान जो राजपूत में एक गोत्र है जो खींची चौहान, तो वो खींची चौहानों के वंशज थे। अच्छा, ये क्लेम जो ये vanshavali vachan होने से पहले कभी भी और बाद में भी राजपूतों ने कभी ये क्लेम नहीं किया कि भी कि तेजाजी महाराज है वो राजपूत थे। तेजाजी महाराज का जो वंश है, जो धोलिया गोत्र जाट है, उस वंश का निकास जो है खींची चौहान राजपूतों से बताने वाले हैं वो जो जाट समाज के ही है जो धोलिया गोत्र जो जाट है उनकी जो राव बाट है वो ऐसा क्लेम करते हैं। और मेरा ऐसा मानना है कि जो लोक आस्था है, लोक साहित्य है, लोक गाथाओं में है, जो तेजाजी महाराज का जन्म है वो जाट जाति में बताया गया है। लेकिन जो तेजाजी महाराज का जो गोत्र है धोलिया जाट, उस वंश का जो निकास है वो जो खींची चौहान राजपूतों से जो कि क्लेम उनके राव और भाट के द्वारा किया गया है, तो ये एक रिसर्च का विषय हो सकता है, एक शोध का विषय हो सकता है। अगर इस विषय पर शोध हो तो काफी कुछ जानकारी आगे भी निकल कर आ सकती है। इस विषय के बारे में आपके क्या विचार है, कमेंट बॉक्स में कमेंट करके जरूर बताइए। धन्यवाद, राम राम।